चलिए गाइस, आज बनाते हैं हम Suji और poha से बहुत ही बढ़िया रेसिपी। तो उसके लिए हमें चाहिए Suji, और Suji को हमें एकदम महीन चाहिए, यानी अगर आपके पास मोटी वाली Suji है तो उसको थोड़ा सा ग्राइंड कर लीजिए मिक्सी जार में डाल के, और उसे हमें यूज़ करना है। तो मैंने उसके लिए लिया है एक कप Suji. तो ये बारीक वाली है, इसे हमें ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम लेंगे poha. जो नॉर्मली हम poha यूज़ करते हैं घर में, ये वही poha है, लेकिन उसे हमें ग्राइंड करके लेना है, यानी वो हमें पाउडर फॉर्म में चाहिए। तो उसके लिए हमें मिक्सी के जार में लेके उसे पीसना है। बिल्कुल देखिए इस तरह से पूरा पाउडर फॉर्म में आना चाहिए, अच्छे से पीस लीजिए। और इस तरह से पीसने के बाद हमें उसे भी अरेंज करना है एक बाउल में। तो मैं दो कप poha ले रही हूँ। तो देखिए एक कप poha मैं ऑलरेडी पीस चुकी हूँ, अभी एक कप poha और लूँगी। तो इस तरह से हमें दो कप poha चाहिए और एक कप Suji. तो देखिए मैंने इसे भी ग्राइंड कर लिया है। चलिए इसे भी निकाल लेते हैं। चलिए फिर अब चलते हैं गैस की तरफ, जहाँ मैंने रख दी है कढ़ाई। कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे गाइस, और उसमें हमें डालना है पानी। तो हम इसमें पानी डाल रहे हैं ढाई कप। तो मैं इसमें ढाई कप पानी डाल रही हूँ, एक कप Suji और दो, दो कप poha के हिसाब से। तो इस तरह से आप कोई भी कटोरी या कप सेट कर लीजिए, उसी से डालिए। और मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ ये मसाला। तो ये चकली का मसाला यूज़ करने वाली हूँ गाइस। आगे आपको बहुत ही बढ़िया रेसिपी मिलने वाली है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो मैंने ये पचास ग्राम वाली जो मिलती है मार्केट में, ये वही ली है और उसे मैंने सारा का सारा डाल दिया है। उसमें सारे मसाले ऐड होते हैं पहले से, सिर्फ हमें नमक डालना होता है और तेल या घी। तो मैं इसमें घी डाल रही हूँ। कोशिश कीजिएगा कि घी डालिए, लेकिन पिघला हुआ नहीं, जमा हुआ ही घी चाहिए हमें। तो मैं इसमें दो चम्मच जमा हुआ घी डाल रही हूँ। अगर आप इसमें तेल का यूज़ करना चाहते हैं तो इसमें तीन चम्मच ऑयल का यूज़ कीजिए। और चलिए इसे अच्छे से मिला देते हैं और इसको एक अच्छा सा उबाल आने देते हैं। तो देखिए इस तरह से जब इसमें उबाल आने लग जाए तब गैस की फ्लेम को कम कर देंगे और फिर हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके Suji को ऐड करेंगे। याद रखिएगा एक साथ आप मत डालिएगा, थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे तो ये अच्छे से हो जाएगा। मैंने एक साथ डाल दी है क्योंकि मैं मैनेज कर सकती हूँ। अगर आप मैनेज कर सकते हैं तो आप एक साथ डाल सकते हैं, लेकिन धीमी आंच पर ही कीजिए। तो देखिए इसी तरह से हमें इसे चलाते हुए इस तरह से इसे मिक्स करना है। अगर इसमें कोई लम्प्स गुठली जम रही है तो आप इस तरह से स्पैचुला या चम्मच की सहायता से उसे रिमूव कर दीजिए। देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से हो जाता है और बहुत ही जल्दी ये Suji जो है पानी को ऑब्जर्व कर लेती है। देखिए, और ऐसा करते हुए इसे हमें डो के फॉर्म में लाना है। देखिए इस तरह से जब ये डो के फॉर्म में आ जाए तब गैस के फ्लेम को बंद कर दीजिए और इसे ढक्कन ढककर दो तीन मिनट के लिए छोड़ दीजिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए।
तो आप देख सकते हैं मैं इसे ढक्कन ढककर दो तीन मिनट के लिए रख देती हूँ। तो आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसे खोल कर उसे इस तरह से चलाऊंगी चम्मच से, क्योंकि गर्म है, इतनी जल्दी ये ठंडा नहीं होगा, लेकिन हमें इसे गर्म में ही यूज़ करना है। तो इसलिए देखिए अब जब इसको थोड़ा सा चला लेंगे उसके बाद हम जो पोहा हम पीस कर रखे हैं उसे हमें इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। तो कोशिश करते हैं हाथों से अगर हो सके तो, लेकिन ये बहुत गर्म लग रहा है हाथों को। तो मैं क्या करूँगी ना, spatula ही लूँगी और spatula की मदद से हम इसे मिक्स करने की कोशिश करेंगे, जब तक ये हल्का गर्म ना हो तब तक, लेकिन करना गर्म में ही है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो देखिए इस तरह से हम इसे मिलाते हुए जो सारा पोहा का आटा है जिसे हमने पीस कर रखा है उसे ऐड करना है और इसी तरह से इसे मिलाना है। वैसे आसान है, लेकिन कुछ कुछ थोड़ी थोड़ी जो छोटी छोटी बातें होती है गाइस, उनको यूज़ करना ज़रूरी है, तभी हमारी जो रेसिपी है परफेक्ट बनेगी। मेरी गारंटी है बिल्कुल भी नहीं बिगड़ेगी। तो देखिए कुछ spatula की सहायता से, कुछ हाथों की सहायता से इस तरह से हमें इसे मिक्स करना है। तो मैं इसमें अब सारा जो आटा है पोहा का उसे मैं डालकर और इसी तरह से इसे धीरे धीरे मिक्स करती जाऊंगी। तो बस ऐसे ही आपको भी करना है। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को प्रेस कर दीजिएगा, जो कि टोटल फ्री है गाइस, और आप हमसे फ्री में जुड़ सकते हैं और ऐसी आसान recipes रोज़ देख सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको थोड़ा थोड़ा हल्के हल्के हाथों से अच्छे से मिला दिया है। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा डो इस तरह से हाथों में लेंगे और उसे चेक करेंगे। अगर इस तरह के क्रैक्स आ रहे हैं तो हमें क्या करना है ना, इसमें थोड़ा सा पानी डालते हुए इसको गूँथना है। तो नॉर्मल जो पानी आप यूज़ करते हैं, नॉर्मल टेम्परेचर वाला पानी हमें लेना है, कोई गर्म पानी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो हमारा डो है वो अभी गर्म है। बस और इसको थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें अच्छे से गूँथ लेना है। जिस तरह हम पूड़ी का आटा लगाते हैं ना, थोड़ा सख्त थोड़ा नरम, वैसा आटा हमें इसको लगा लेना है। तो आगे मैं आपको दिखाई रहूँगी कि हमें किस तरह का आटा लगाना है, यानी इसमें क्रैक्स नहीं आना चाहिए, क्रैक्स फ्री हमें आटा इसका लगा लेना है। चलिए हमने इसी तरह से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसमें इसका आटा लगा लिया है। अब मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से जब हाथों में ले रहे हैं और उसको अच्छे से दबा रहे हैं तो इसमें क्रैक्स नहीं आएंगे। बस इसी तरह का आटा हमें चाहिए। ये देखिए इस तरह का। चलिए तो फिर ये आटा तैयार है बनके। अब हमें क्या करना है, इस तरह का एक सांचा लेना है। तो अब तक तो आप समझ ही गए होंगे गाइस, हम चकली ही बना रहे हैं, क्योंकि तो गाइस बहुत आसान बहुत टेस्टी बनती है, बिना दाल चावल के, यानी जो चावल को भून कर पीस कर बनाते हैं, उसमें बहुत टाइम लगता है। ये instant chakli है गाइस, जिसे आप फटाफट से बनाकर खा सकते हैं और इसे तैयार करने में आधा घंटा ही लगता है, ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं लगता है। बस थोड़ी-थोड़ी बातें हैं जिसे आपको ध्यान रखनी है। तो देखिए इस सांचे को हमने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अब क्या करेंगे, इसमें हम थोड़ा-थोड़ा डो डालेंगे और इसको करने से पहले हमने गैस पर ऑयल को चढ़ा दिया है गर्म करने के लिए। आगे बताऊंगी मैं आपको कि इसको कितना गर्म करना है। तो देखिए इस तरह से हमें सांचे में ये डो डाल देना है और सांचे को अच्छे से बंद करना है। आपके पास जो भी हो उसे यूज़ कीजिए। और ये देखिए जैसे हम चकली बना रहे हैं ना ये टूट रही है ना ये बिखर रही है, यानी ये परफेक्ट हमारा जो आटा है लगा है और हमारी जो चकली है परफेक्ट बनी है। आप देख सकते हैं ना ये टूटेगी ना ये बिखरेगी और तेल में जाने के बाद ये तेल भी नहीं पिएगी। तो देखिए इस तरह से अगर आप आकार नहीं देना आता है आपको, यानी गोल गोल घुमाने में परेशानी आ रही है, तो देखिए आप लंबे आकार में उसको बना लीजिए और बाद में उसको इस तरह से चकली का आकार दे दीजिए। बहुत ही आसान है। तो इस तरह से हमें सारी चकली बना लेना है। अगर अगर गाइस अगर ये आप बनाते वक्त टूट रही है, बिखर रही है, तो आपको क्या करना है ना, फिर से थोड़ा सा पानी डालते हुए इसे फिर से आटा गूँथना है और बस फिर आप चकली बनाइए तो वो नहीं टूटेगी। यानी जो आटा है वही हमें अच्छे से लगाना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। लेकिन पानी एकदम से ज़्यादा ऐड नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा करते ही ऐड करना है। तो बस इस तरह से अब मैं सारी जो चकली है बनाऊंगी, लेकिन एक साथ सारी नहीं बनानी है। मतलब जितनी आपको अभी तलना है ना उतनी ही बनाइए। जब ये तल जाएगी उसके बाद दूसरी बनाइए, या फिर इनको तलने दीजिए फिर दूसरा बैच बनाइए। यानी एक तरफ ये तलती रहेगी और एक तरफ बनाते रहेंगे, एक साथ सारे बनाकर नहीं रखना है, उससे भी वो बिगड़ सकती है। अब देखिए मैंने ऑयल को अच्छा खासा गर्म कर लिया है। देखिए जैसे मैं चकली डाल रही हूँ ये अच्छा खासा गर्म है, इसके बबल से ही आपको पता लग रहा होगा। तो हमें इसमें जो तेल है ये बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए और मीडियम आंच से ऊपर ही हमें इसे तलना है, क्योंकि हमारा जो आटा है ये पका हुआ है, सूजी को हमने पका कर लिया है, तो इसे तलने में ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं लगता है। इसीलिए मैंने आपको कहा है कि ये instant chakli है जिसको आप बिना झंझट के बना सकते हैं, बिना मेहनत के, और एकदम तुरंत फटाफट से बन जाएगी। बहुत ही आसान तरीका है गाइस, ज़रूर फॉलो कीजिएगा और बना कर देखिए। ये रेसिपी आपको बिल्कुल नहीं बिगड़ेगी, ये मेरी गारंटी है। तो देखिए, और मीडियम आंच से ज़्यादा ही रखिएगा गैस को, कम मत करना।
जब तक आप तल रहे हैं तब तक गैस मीडियम ही रहेगा। और देखिए सिर्फ तीन से चार मिनट ही हुआ है और हमारी चकली तैयार है। इसको ज़्यादा अलटना पलटना भी नहीं है, सिर्फ एक दो बार अलट पलट कीजिए और बस हो गई। और अब इसे हम निकाल लेंगे। देखिए जो बबल्स है पूरी तरह से कम हो गए हैं, यानी जो हमारी चकली है अच्छे से बनकर रेडी है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। निकालने से पहले आप टिश्यू पेपर या न्यूज़पेपर रख लीजिए और उसके ऊपर निकालिए, क्योंकि अगर एक्स्ट्रा ऑयल होगा भी तो वो टिश्यू पेपर के साथ ऑयल निकल जाएगा। चलिए फिर इसी तरह से हम सारी बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से तेल को रिमूव करके इसको निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कितनी मस्त हमारी चकली बनी है और ये बिल्कुल भी ना ये ऑयल में जाके पिघली है, ना इसने ऑयल को सोख किया है, ना ये टूटी है। बिल्कुल एक जैसी बनेगी हर हर चकली, बिल्कुल भी नहीं बिगड़ने वाली। तो इसे देखिए मैंने सारी चकलियाँ बना ली हैं। आप देख सकते हैं कितनी मस्त हमारी चकली बनी है। और मैं आपको दिखाऊंगी, देखिए मैं इस तरह से एक आपको दिखाती हूँ टिश्यू पेपर पे लेकर कि इसने ऑयल को ज़्यादा सोखा नहीं है। कई चकलियाँ ऐसी होती है जो ऑयल को पी जाती है और बहुत ऑयली ऑयली लगती है खाने में, बहुत बेकार लगती है। तो ये बिल्कुल भी वैसी नहीं लगेगी, एकदम कुरकुरी टेस्टी क्रिस्पी हमारी ये जो चकली है बन करके रेडी होगी। आप देख सकते हैं इसने ऑयल को बिल्कुल भी नहीं सोखा है, ना हमने इसमें कोई सोडा का यूज़ किया है ना बेकिंग पाउडर का। इंस्टेंट हमारी चकली बन करके रेडी है। तो गाइस आपको अगर ये वीडियो ज़रा से भी पसंद आई हो और मेरे आइडियाज़ ज़रा से भी पसंद आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और हाँ, चैनल को लाइक करने के साथ शेयर भी कीजिएगा ताकि ऐसी चकली हर कोई बनाकर खा सके। देखिए मैं आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ कितनी क्रिस्पी बनी है, तुरंत टूट रही है। और आप देख सकते हैं इसको आप कैसे भी तोड़ लीजिए, एकदम क्रिस्पी और बहुत ही करारी है। और जितने भी दिन आपको इसको रखेंगे ये मुलायम नहीं होने वाली है, ये करारी बनी रहेगी, पूरी आपकी ख़त्म हो जाएगी लेकिन ये करारी बनी रहेगी, क्रिस्पी बनी रहेगी। चलिए फिर मिलते हैं ऐसी ही आसान रेसिपी में अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.